मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने पढ़ा था कि हमें दूसरों की भलाई के लिए भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए। इससे हमारे साथ साथ सभी का कल्याण हो जाता है। आज हम धातु रूप पढ़ते हैं। मैंने आपको एक सर्वनाम तालिका समझाई थी, उसका प्रयोग हम धातु रूप के साथ करते हैं। इस प्रकार हम हिंदी से संस्कृत अनुवाद भी सीख सकते हैं। धातु, संस्कृत में क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है, जैसे बालक गच्छति, बालक जाता है। यहाँ जाता है क्रिया को बताने के लिए गच्छति पद का प्रयोग हुआ है, जिसमें मूल धातु है गम। गम का अर्थ होता है जाना। कर्ता के अनुसार धातुओं के रूप बदलते हैं, इसलिए समस्त धातुओं के तीनों पुरुषों, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष तथा उत्तम पुरुष में तथा तीनों वचनों, एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन में अलग अलग रूप बनते हैं। विभिन्न कालों व अवस्थाओं को लकार के माध्यम से बताया जाता है, जैसे वर्तमान काल के लिए लट लकार का प्रयोग होता है, भूतकाल के लिए लंग लकार का प्रयोग होता है और भविष्य काल के लिए लिट लकार का प्रयोग होता है। अभी हम लट लकार का प्रयोग सीखेंगे। अब पुरुषों के बारे में जान लेते हैं। जब वक्ता किसी अन्य के विषय में बात कर रहा हो, वहाँ प्रथम पुरुष का प्रयोग होता है, जैसे बालक गच्छति, बालक जाता है। जब वक्ता वक्ता जिसके साथ बात कर रहा हो उसके लिए मध्यम पुरुष का प्रयोग होता है, जैसे त्वम खादसी, यानी कि तुम खाते हो। उत्तम पुरुष, वक्ता जब स्वयं के लिए क्रियापद का प्रयोग करता है तो वहां उत्तम पुरुष का प्रयोग किया जाता है, जैसे अहम चलामी, मैं चलता हूँ। कर्ता में वचन परिवर्तन के साथ उसी के अनुसार क्रियापदों यानी कि धातु रूपों, जो कि आज हम करेंगे, में क्रमशः एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन का प्रयोग हुआ है। अब हम धातु रूप पर आते हैं। जैसे हम पठ धातु करते हैं, मैं सर्वनाम के साथ इसका प्रयोग भी साथ साथ मैं आपको समझाऊंगी। पठ, पठ यानी कि पढ़ना, इसका लट लकार। पहले हम पुरुष लिख लेते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। अब प्रथम पुरुष में एक वचन में स, तौ, ते, ये तो हमारे सर्वनाम पद हैं। इसकी धातु लिखते हैं पठती, पठते, पठंती। वह पढ़ता है, वे दो पढ़ते हैं, वे सब पढ़ते हैं। मध्यम पुरुष त्वम, युवाम, यूयम। पठसी, पठते, पठत, तुम पढ़ते हो, तुम दोनों पढ़ते हो, तुम सब पढ़ते हो। उत्तम पुरुष अहम, आवाम, वयम, यानी कि पठामी, पठावे, पठामे। मैं पढ़ता हूँ, हम दो पढ़ते हैं, हम सब पढ़ते हैं। इस प्रकार बाकी धातु रूप भी हैं, जो कि जैसे खेल, खेलना, हंस, हंसना, वद, बोलना और गम, गच, जो कि गच के रूप में चलेगी, जाना। ये धातु रूप मैं आपके पास भेज रही हूँ। तो बुक में फिर नोटबुक में धातु रूप लिखने हैं, जो मैंने पहले समझाया है वो आपको नहीं लिखना है, सिर्फ धातु रूप अपनी कॉपी में उतारेंगे और इनको समझेंगे। Thank you.